Techy Maze channel को Subscribe करें और इस चैनल की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। Hi, I am Neha, welcome back to my channel Techy Maze. तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ whatsapp के कुछ इंपॉर्टेंट Tips and Tricks जिसके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट Tips and Tricks कैसे? जैसे कि आप किसी को मैसेज सेंड करना चाहते हैं without saving their number. WhatsApp पे अगर हम मैसेज सेंड करते हैं तो number सेव करना पड़ता है, तो बिना number सेव किए whatsapp पे किसी को मैसेज कैसे करना है आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ। या फिर आप जानना चाहते हैं कि आपका whatsapp hack है या नहीं, या फिर आप किसी का स्टेटस, या तो वो इमेज है या फिर वीडियो, आप उसे कैसे सेव कर सकते हैं विदाउट नोइंग देम। तो फ्रेंड्स, इस तरह के कुछ इंपॉर्टेंट Tips and Tricks है जिसके बारे में आज आपको बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट Deleted Message को आप कैसे पढ़ सकते हैं without using any third party app. अगर आप इन टिप्स और ट्रिक्स के बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक। तो फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप जो आपको सबसे पहले करना है, आपको अपनी स्क्रीन पर एक Subscribe का बटन नजर आ रहा होगा। अगर आपने चैनल के अभी तक Subscribe नहीं किया तो प्लीज इसको सबसे पहले आप Subscribe कीजिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि आप टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप whatsapp पर बिना number सेव किए किसी से चैट करना चाहते हैं तो मैं आपको बताने वाली हूँ एक ट्रिक जिससे आप ये काम कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप अपने फ़ोन में ब्राउजर ओपन करेंगे। आप कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हैं। मैं अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ओपन कर रही हूँ और यहाँ पे आप टाइप करेंगे H T T P S colon double back slash W A dot M E back slash plus nine one. तो फ्रेंड्स, जो ये प्लस नाइन वन है ये कंट्री कोड है, हमारे इंडिया का कंट्री कोड ये है प्लस नाइन वन और आगे टाइप करेंगे मोबाइल number, वो मोबाइल number जिससे आप चैट करना चाहते हैं। Then press go. तो फ्रेंड्स, आपके पास इस तरह से ओपन हो जाएगा और वहां लिखा होगा chat on WhatsApp with this number. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे कंटिन्यू टू चैट। तो फ्रेंड्स, ये देखिए आपके whatsapp में ये ओपन हो चुका है। यहाँ पे बिना number सेव किए आप यहाँ से मैसेज कर सकते हैं। तो ये मैसेज सेंड हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं whatsapp स्टेटस की कि whatsapp स्टेटस को कैसे सेव कर सकते हैं, चाहे तो वो इमेज है या फिर वीडियो। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको अपने फाइल मैनेजर को ओपन करना होगा। आपके फ़ोन में एक फाइल नाम का फोल्डर हो गया तो उसे ओपन करेंगे और ऊपर है थ्री डॉट्स जिसे आपको ओपन करना है। तो फ्रेंड्स, इसमें हमें कुछ परमिशंस देनी होती है। तो मेरे फ़ोन में वो सेटिंग्स में है, आप ओपन करेंगे सेटिंग्स तो यहाँ पे है शो हिडन फाइल्स, तो इसे आप एनेबल करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो ये थ्री डॉट्स है, कुछ फ़ोन्स में ये शो हिडन फाइल्स जो है यहाँ पे सेटिंग्स के पास ही होती है, लेकिन मेरे फ़ोन में वो सेटिंग्स के अंदर थी, तभी मैंने आपको सेटिंग्स ओपन करके बताया। तो फ्रेंड्स, अब आप ओपन करेंगे whatsapp और जिसका स्टेटस आपको सेव करना है वो स्टेटस आप ओपन करेंगे, और अगर वीडियो है तो पूरी प्ले करेंगे, अगर इमेज है वो भी पूरी देखेंगे। तो यहाँ टेस्टिंग नंबर का मैं देख रही हूँ।
Techy Maze चैनल को Subscribe करें और इस चैनल की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।
तो चलिए फ्रेंड्स अब चेक कर लेते हैं इसको हम किस तरह से सेव करेंगे, ये हमारे फ़ोन में है या नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आप ओपन करेंगे फाइल मैनेजर, फिर आप जाएंगे स्टोरेज में, जैसे कि इंटरनल स्टोरेज, तो इंटरनल स्टोरेज में जाएंगे, फिर व्हाट्सएप ऑप्शन होगा, वहाँ पे आप इसे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट है open media, next go to status folder, इसे आप ओपन करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे ये वीडियो शो हो रही है, चाहे तो आप चला के देख लीजिए।
Techy Maze चैनल को Subscribe करें और इस चैनल की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।
तो फ्रेंड्स ये स्टेटस तो हमारे फ़ोन में आ चुका है, लेकिन अब ये सेव नहीं हुआ। अब इसे सेव कैसे करेंगे, इसे आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आप जहां सेव करना चाहते हैं पहले यहाँ पे कॉपी करेंगे, उसके बाद इंटरनल स्टोरेज या किसी स्टोरेज में आप जहां भी जाएंगे फोल्डर क्रिएट करेंगे। पहले आप अपना फोल्डर सिलेक्ट करेंगे, फोल्डर क्रिएट करेंगे, व्हाट्सएप स्टेटस के नाम से मैं यहाँ फोल्डर बना रही हूँ, यहाँ क्रिएट करेंगे और यहाँ पे इसे हम सेव कर देंगे। तो ये हमारे जो व्हाट्सएप स्टेटस नाम से एक फोल्डर है उसमें ये सेव हो चुके हैं हमारे फ़ोन में। तो आप गैलरी में जाके इसको चेक कर सकते हैं।
Techy Maze चैनल को Subscribe करें और इस चैनल की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।
तो आप इस तरह से तो फ्रेंड्स आप इस तरह से किसी के भी व्हाट्सएप स्टेटस को सेव कर सकते हैं, चाहे तो वो इमेज है चाहे वो वीडियो है। तो प्रोसेस जो है इमेज का भी सेम रहेगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है how, how to reply privately in a group, यानी कि एक ग्रुप है उसमें काफ़ी सारे मेंबर्स हैं, उसमें आप पर्टिकुलर एक मेंबर को प्राइवेटली रिप्लाई करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि वो नंबर आपके फ़ोन में सेव होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स अब ये देख लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक ग्रुप है टेकी टॉक्स, इसमें मैंने टू मेंबर्स ऐड किए हुए हैं। तो फ्रेंड्स अब जिस तरह से टेकी टेक को मैंने कोई प्राइवेटली मैसेज सेंड करना तो कैसे करूँगी, इसको पहले मैं लॉन्ग प्रेस करूँगी, ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे है रिप्लाई प्राइवेटली, जिस पे आप टच करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ से आप प्राइवेट मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है how can you check your WhatsApp is hacked और नॉट. तो फ्रेंड्स ये सबसे अच्छा पॉइंट है, आप अपने व्हाट्सएप को कैसे चेक कर सकते हैं कि कोई और तो यूज़ नहीं कर रहा। तो फ्रेंड्स इसके लिए क्या करेंगे, व्हाट्सएप जब आप ओपन करेंगे तो साइड में थ्री डॉट्स है जिसे आपको ओपन करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन है लिंक्ड डिवाइस, तो आप इसे ओपन करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपका व्हाट्सएप हैक नहीं है तो आपको इस तरह की स्क्रीन नजर आएगी। अगर आपका व्हाट्सएप कोई और यूज़ कर रहा है अपने डिवाइस में तो जहां मल्टी डिवाइस बीटा लिखा हुआ है यहाँ पे उस डिवाइस का नेम आ जाएगा। इसका मतलब आपका जो व्हाट्सएप है वो किसी और डिवाइस में एक्सेस हो रहा है, कोई और उसे यूज़ कर रहा है। और आप इसे बचा कैसे सकते हैं? जहाँ पे वो डिवाइस का नेम होगा, अगर आपको लगता है ऑथराइज्ड, सॉरी, अगर आपको लगता है वो अनऑथराइज्ड है, यानी कि कोई और यूज़ कर रहा है, तो उसको कैसे बचाएंगे? उस वाले डिवाइस पे लॉन्ग प्रेस करेंगे और उसे वहां से डिलीट कर देंगे और इस तरह से आप अपने व्हाट्सएप को हैक होने से बचा सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है पेमेंट फीचर। तो फ्रेंड्स जिस कॉन्टैक्ट को आप पेमेंट करना चाहते हैं उस कॉन्टैक्ट को ओपन करेंगे और यहाँ पे एक रूपी आइकन है जिसे आप सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे पेमेंट भेजने के लिए आपको सबसे पहले अपना बैंक अकाउंट ऐड करना होगा, गेट स्टार्टेड। तो यहाँ पे आप बैंक अकाउंट ऐड करेंगे, सबसे पहले बैंक सिलेक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स जब हमें पेमेंट कहीं ट्रांसफ़र करनी है हम सिर्फ उसी नंबर से कर सकते हैं जिस नंबर जो बैंक में अकाउंट के साथ आपका नंबर लिंक है उसी के साथ आप करेंगे। उस, उसी नंबर पे आपके पास एक वेरिफिकेशन कोड आएगा। सपोज मैं सिलेक्ट करती हूँ H D F C bank, तो देखिए वेरीफाई योर नंबर, आपके पास एक वेरिफिकेशन कोड आएगा जो आपको यहाँ डालना होगा। उसके बाद ही आप किसी को अपने अकाउंट से पेमेंट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। That's it. तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है how to pin the frequently used contact, यानी कि वो कॉन्टैक्ट जिसके साथ आप बात करते रहते हैं, बहुत ज़्यादा जिसे यूज़ करते हैं और वो अपनी व्हाट्सएप लिस्ट में सबसे ऊपर रखना चाहते हैं, क्योंकि अगर किसी और का मैसेज आता है तो जि-, जिस नंबर से आप ज़्यादा बात करते हैं वो नंबर फिर नीचे हो जाता है, फिर हमें लिस्ट में सर्च करना पड़ता है। तो उसको हम सबसे ऊपर कैसे रख सकते हैं? सपोज ए बी सी कॉन्टैक्ट है, इसको मैं सबसे ऊपर रखना चाहती हूँ, तो इसको मैं लॉन्ग प्रेस करूँगी और ये देखिए ये पिन का बटन है, यहाँ पे एक आइकन है, इसे क्लिक करूंगी तो जो ए बी सी है ये हमेशा ऊपर ही रहेगा। कोई अगर मैसेज भी आएगा तो किसी और का अगर मैसेज आता है वो नीचे आएगा, ए बी सी का मैसेज आए या ना आए वो मेरी लिस्ट में सबसे टॉप पे रहेगा। तो फ्रेंड नेक्स्ट है व्यू वंस, जो एक फीचर है न्यू वंस। सपोज मैं यहाँ पे कोई अपनी वीडियो या इमेज सेंड करना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि वो सेव ना करे, जो रेसिपिएंट है, जो दूसरा यूज़र है जिसको मैं भेज रही हूँ, वो जो रिसीवर है वो इस वीडियो को या इमेज को सिर्फ एक बार देखे और वो वहाँ से ख़त्म हो जाए। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से जिस तरह से अटैचमेंट में आप जाते हैं, गैलरी में कोई भी फोटो, ये जिस तरह से एक फ़ोटो है ये लिया, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको वन नज़र आ रहा है, जहाँ पे ऐड कैप्शन है, यहाँ पे वन है, आप इस वन पे क्लिक करेंगे, प्रेस ओके, और यहाँ जब सेंड करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे फोटो इस फॉर्मेट में जाएगी। तो वहाँ पे जो यूज़र है वो सिर्फ एक बार इसे व्यू कर पाएगा और उसके बाद उसके पास भी ये फोटो गायब हो जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैं ओपन करूंगी, ये फोटो आप भी नहीं देख पाओगे कि आपने क्या सेंड किया है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है add emphasis to your word. तो एम्फेसाइज का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, इस तरह से आपने किसी को मैसेज करना है और जो वो वर्ड है कोई उसमें से एक वर्ड जो है आप उसे अलग से दिखाना चाहते हैं, उसे हाईलाइट करना चाहते हैं, सपोज उसे बोल्ड करना चाहते हैं, इटैलिक करना चाहते हैं या फिर स्ट्राइक थ्रू करना चाहते हैं, तो आप कैसे कर सकते हैं। काफ़ी फ़ोन्स में इसका इनबिल्ट फीचर होता है, तो आप वहाँ सिलेक्ट करते हैं तो आपके पास साइड में एक लिस्ट ओपन हो जाती है जहाँ से आप ये काम कर सकते हैं। लेकिन कुछ फ़ोन्स में ऐसा इनबिल्ट फीचर नहीं होता। तो जिस फ़ोन में नहीं होता तो वहाँ पे आप कैसे करेंगे मैं वो बताने वाली हूँ। सपोज मैंने ये ओपन किया और यहाँ पे मैंने भेजना है हेलो और हेलो मैंने भेजना है बोल्ड में। तो क्या करेंगे, स्टार्टिंग में यहाँ पे एस्ट्रिक साइन आप लगाएंगे और आगे लिखेंगे वर्ड, जो आपको वर्ड लिखना है। सपोज यहाँ पे लिखा मैंने हेलो और इसको मैं बोल्ड करना चाहती हूँ, एंड में भी एस्ट्रिक साइन आएगा। आप इसे सेंड करें तो देखिए ये जो वर्ड है हेलो वो बोल्ड हो चुका है। इसी तरह से अगर किसी वर्ड को मैं इटैलिक करना चाहती हूँ तो उस टाइम पे आप क्या करेंगे, तो उस टाइम पे सबसे पहले आप यूज़ करेंगे अंडरस्कोर और बीच में आप अपना वर्ड लिखेंगे जो आप लिखना चाहते हैं, हेलो, और एंड में फिर से दोबारा ये अंडरस्कोर आएगा। तो ये देखिए ये इटैलिक हो चुका है, ये देखिए अलग से ये वर्ड गया है। अब नेक्स्ट है स्ट्राइक थ्रू। तो स्ट्राइक थ्रू कैसे होगा, सबसे पहले हम यहाँ पे लगाएंगे टाइल्ड का साइन। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये है टाइल्ड, ये लगाएंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे हेलो और फिर नेक्स्ट एंड में फिर हम यही करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए सेंड किया तो ये हो गया स्ट्राइक थ्रू। तो इस तरह से हम अपने वर्ड्स को एम्फेसाइज कर सकते हैं, हम अपने वर्ड्स में एम्फेसाइज ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है how to read the deleted messages without using the third party app, यानी कि किसी ऐप को यूज़ किए बिना whatsapp पे जो डिलीट हो जाते हैं मैसेज उनको हम कैसे रीड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये मैं एक ट्रिक बताने वाली हूँ कि आप अपने फ़ोन में कैसे रीड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप ओपन करेंगे सेटिंग्स, यहाँ पे आप जाएंगे नोटिफिकेशंस में और यहाँ ओपन करेंगे एडवांस सेटिंग्स। एडवांस सेटिंग्स में ऑप्शन है नोटिफिकेशन हिस्ट्री। तो फ्रेंड्स नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ऑन करना है। अगर ये ऑलरेडी ऑन है तो आप इसे पहले डिसेबल करेंगे, इसे टर्न ऑफ करेंगे, उसके बाद इसे ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद तो फ्रेंड्स अब हमारे पास कोई मैसेज अगर आएगा और उसके बाद वो मैसेज डिलीट हो जाएगा, लेकिन जब मैसेज आएगा पहले उसकी नोटिफिकेशन आनी ज़रूरी है। अब मैसेज हमारे पास आ चुका है, मैं आपको टेस्टिंग करके बता रही हूँ ये। तो जब मैं चेक करने लगी तो ये देखिए this message was deleted, message तो डिलीट हो चुका है। अब मैं ये चेक करूंगी कि मेरे फ़ोन में ये मैसेज आया है या नहीं आया। तो कैसे चेक करेंगे, सेटिंग्स पे जाएंगे, notifications, advance settings, go to notification history. तो देखिए फ्रेंड्स ये देखिए ये आ चुका है, यहाँ पे तीन नोटिफिकेशन आई हुई हैं। तो चेक करते हैं, ये देखिए मेरे पास अभी भी मैसेज आया टेकी नेहा का, hello Neha how are you. थोड़ी देर के बाद जैसे ही ओपन करने लगी दिस मैसेज वाज डिलीटेड। तो आप इस तरह से ये एक ट्रिक है, आप डिलीटेड मैसेज को अपने फ़ोन में पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसकी जो दूसरे वे से हम डिलीटेड मैसेज पढ़ सकते हैं वो है थर्ड पार्टी ऐप्स। काफ़ी सारी प्ले स्टोर पे जो हैं ये थर्ड पार्टी ऐप्स अवेलेबल हैं, इसके बारे में मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो फ्रेंड मैंने इस वीडियो में आपको कुछ whatsapp के इंपॉर्टेंट Tips and Tricks के बारे में बताया है। आपको ये Tips and Tricks कैसी लगी मुझे COMMENT सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए इसे LIKE ज़रूर करें और साथ ही साथ इसे SHARE ज़रूर करिएगा। Thank you.